और दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है सब बढ़िया से होगे। दिवाली की सफाइयाँ आपकी भी चल रही हैं कि नहीं? मेरी तो लगभग काफ़ी कुछ पूरी हो गई थी। अब की जो मैंने काफ़ी पहले ही कर लिया था, क्योंकि हमारे घर में फ़ंक्शन होना था इसलिए। ये सब काम तो डेली रूटीन के हैं कि डेली ही आपको ये सब ठीक करना होगा। और दोस्तों, क्या होता है, जब हम लोग सफाइयाँ वफाइयाँ करते हैं ना तो अक्सर ऐसा होता है कि एक पर्टिकुलर जगह को ज़्यादा बार बार साफ़ करते हैं और कुछ जगहें ऐसी होती हैं जिस पर कभी ध्यान ही नहीं जाता है और हम लोग की आँखें भी इतनी यूज़ टू हो जाती हैं कि हम लोग को वहाँ की गंदगी ध्यान ध्यान नहीं जाता कि यहाँ पर इतनी गंदगी है। तो आजकल जो है मैं ऐसी ही जगहों को ढूंढ रही हूँ अपने घर पर जहाँ पर मेरा कभी भी ध्यान नहीं जाता है और उसी की सफाइयाँ शुरू कर रहे हैं। तो ऐसे ही एक चीज़ दिखाते हैं आपको, एक जगह दिखाते हैं जो कि दोस्तों बहुत गंदी गंदी है। थोड़ा सा दिल संभाल के बैठिएगा। ये देखिए, ये दोस्तों एक्चुअल में है मार्बल इसके नीचे, लेकिन यहाँ पर पानी की, मिट्टी की इतनी हार्डनेस लग गई है। यहाँ मेरे काफ़ी प्लांट्स रहते थे जिससे कि फर्श बहुत ख़राब हो गई है। तो मैं सोच रही हूँ अब इसको साफ़ करूँ और प्लांट्स भी मैंने हटा दिए हैं यहाँ से। इसको साफ़ करने के लिए ये मैंने सोल्यूशन डाल रखा है। इस सोल्यूशन को मैं आधा घंटे के लिए डाल देती हूँ, फिर साफ़ करती हूँ। ये है दोस्तों हार्पिक। यहाँ मेरा बहुत सालों से प्लांट्स रखे थे, इसलिए बहुत फर्श ख़राब हो गई है। अब मैंने तो सारे प्लांट्स अपने हटा दिए हैं और इसको मैं हार्पिक डाल करके मैं ऐसे करके इसको आधा घंटा रख देती हूँ, फिर मैं इसको रगड़ती हूँ दोबारा से। तो आधे घंटे हो गए हैं, मैं रगड़ना शुरू कर रही हूँ। और दोस्तों मेरा ये एक दिन का काम नहीं है कि मैं एक दिन में इसको साफ़ करूँगी। मैं जो हूँ इसको थोड़ा-थोड़ा करके डेली केवल हाफ एन आवर अपना अलार्म लगा करके मैं इसको साफ़ करती हूँ। हाफ एन आवर में थोड़ा-थोड़ा साफ़ ये डेली होता चलेगा। ये एक दिन में करो तो काफ़ी काम हो जाता है। तो मैंने उसको हार्पिक से रगड़ा, जूने से रगड़ा, इस चाकू से रगड़ा, साथ में स्टोन से भी रगड़ा। अच्छा, जब मैं रगड़ रही थी तभी मुझे बाहर जो था बहुत ही नॉइज़, शोरगुल की आवाज़ सुनाई दी। अब क्यूरियोसिटी थी कि देखें भाई वहाँ पर हो क्या रहा है। तब मैंने वहाँ पर देखा कि यहाँ पर जो हमारे घर के सामने एक प्लॉट है उसमें आग लग गई है। ये प्लॉट जो है खाली है, किसी का भी नहीं है, तो अक्सर इसमें कूड़ा वगैरह फेंका जाता है और किसी का भी गार्डन का वेस्ट रहता है, अक्सर लोग फेंक देते हैं इसमें। तो वहीं पर हमें लगता है कोई पटाखा वगैरह चला गया है जिसने कि चिंगारी पकड़, उसकी चिंगारी से ये आग लग गई है। काफ़ी का गाड़ियाँ खड़ी थी, एक एक गाड़ी हटाई गई है यहाँ से। पुलिस वाले भी आ गए हैं देखने के लिए और इन्होंने जो था फायर ब्रिगेड को कॉल करा।
और तुरंत ही फायर ब्रिगेड गाड़ी आई। फायर ब्रिगेड गाड़ी को आने से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि हमारी कॉलोनी में ना तार बहुत नीचे नीचे गए हैं। आपको खुद भी दिख रहा होगा, देखिए कितने नीचे नीचे तार गए हैं। और ये तार जो हैं, जो कोई भी ऊँची बड़ी गाड़ी आती है उसमें ये फंसते हैं। तो गाड़ी तो आ गई गाड़ी, और देखिए कितनी मुस्तैदी से, कितने कितने एक्टिव हैं ये लोग। फटाफट इन्होंने ट्यूब निकाला और इसमें जो था ये धार बाँध करके स्प्रे करने जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर बहुत एक्टिव है भाई ये सब, मतलब हम लोग तो देखते ही रह गए और फटाफट इन्होंने ये धार बांधी। और ये पानी की धार देखिए कितनी तेज़ है इनकी, मोटी सी बिल्कुल। तो काम धाम छोड़ कर के सब यही ताकने लग गए हम लोग, आगे का कोई काम ही नहीं बढ़ रहा था क्योंकि दिमाग में सब बस यही गूंज वो हो रहा था बार बार कि कैसे लग गई आग और अगर बढ़ जाएगी तो क्या होगी। वैसे बहुत ज़्यादा बढ़ी नहीं थी, तुरंत ही सब लोग आ गए तो इन्होंने कंट्रोल कर लिया। हम लोग सब लोग ये अंदर ही से घुस घुस के देख रहे थे, यहाँ से वहाँ कोई नहीं जा रहा था क्योंकि क्या था ना, पटाखे बोल रहे थे, चीज़ें उड़ रही थी, अचानक कोई से कोई बोतल वोतल थी ना, वो भी उड़ जा एकदम से, उससे भी आवाज़ें हो रही थी, बोतलों से, कांच की बोतलें पड़ी थी उसमें। तो मैं भी जो था अपना काम धाम छोड़ कर के थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करने लग गई इसमें देखने के लिए। और इसके बाद जो था मेरा नहाना धोना सभी अभी बाकी था, हमने कहा इसको पहले देख लें फिर नहा धो करके आगे काम को बढ़ाया जाए। तो लगभग ये है ख़त्म ही हो गई है और खूब गीला कर दिया है इन्होंने। देखिए अभी दिवाली है, पटाखा वगैरह तो बजना ही है। इलाहाबाद में अलाउ है, आ, मतलब दस बजे तक रात में अलाउ बजा सकते हैं, उसके बाद नहीं बजा सकते हैं। और हमारे यहाँ बहुत पटाखा सब लोग बजाते भी हैं। इस समय दोस्तों दिन के तीन बज गए हैं। मेरा जो है खाना पीना सब कुछ निपट चुका है और अब मैं सोच रही हूँ थोड़ी सी शॉपिंग कराएँ। शॉपिंग में मेनली जो है धनतेरस का सामान ही है, तो क्या ख़रीदूँगी वो मैं कभी आपको दिखाऊँगी। और भी छोटे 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 मोटे कई सामान है, सब्जी भी लानी है मुझे अभी ही, क्योंकि फिर ये है ना कि भीड़ बहुत हो जाती है मार्केट में और कोरोना के चक्कर में जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड्स फिर हम चलते हैं। सामान काफ़ी कुछ खरीद लिया है। यहाँ पर ही मैंने टॉयज़ देखे, मुझे बड़ा अच्छा लगा। और फ्रेंड्स बड़ा अजीब सा लगता है कि बताइए हम लोग प्लास्टिक के इन सब के टॉयज़ इतना यूज़ करते हैं कि ये सब टॉयज़ जो बेचते हैं उनकी बड़ी मुश्किल, मतलब रोज़ी रोटी चलाना उनको बड़ा मुश्किल होता है। तो आप जो है दिवाली और इस तरीके के जो मिट्टी के टॉयज़ हैं इनको ज़रूर मतलब ख़रीदिए। ये भी एक कला है, अगर इनको हम लोग सपोर्ट करेंगे तो ये कला जो है हमारी हमेशा बनी रहेगी। साथ में जो है धनतेरस के दिन जो है झाड़ू ज़रूर खरीदी जाती है। झाड़ू जो है लक्ष्मी का रूप होती है, दिवाली में इसकी पूजा भी थोड़ी बहुत होती है, तो इसको भी मैंने ख़रीद लिया है। और फ्रेंड्स आज जो है स्कूटर से ही आए थे क्योंकि इतना रश है कि ना तो कार आ सकती है और मोटरसाइकिल में तो हम लोग सामान ही नहीं रख सकते कोई भी। तो बस ऐसे ही आए हैं, दियाली वगैरह हम लोगों ने ख़रीद ली है। वैसे कोरोना के उससे थोड़ा सा कम भीड़ है। तो फ्रेंड्स, इन लोग को जो ये टॉयज़ बनाते हैं, मिट्टी के दियालियाँ बनाते हैं, इनको ज़रूर सपोर्ट करिए। आपके सपोर्ट से इनकी रोजी रोटी चलती रहेगी। फिर मिलते हैं आपसे किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।